Good evening dear students, आज के इस लेक्चर में हम लोग B S C third semester physics का जो पार्ट ए पोर्शन है उसका सबसे last chapter EM wave, electromagnetic wave, उसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे। ये एमसीक्यू आपके 24 जनवरी को जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट हैं। इन एमसीक्यू को आप अच्छे से ज़रूर देखें, ठीक। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो है कह रहा कि Maxwell's equation in differential form in vacuum are, ठीक। मैक्सवेल इक्वेशन पूछ रहा है, तो देखिए आपको कॉपी में Maxwell equation different different medium में डिफरेंशियल फॉर्म का ही डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म और इंटीग्रल फॉर्म सब कुछ लिखवाया गया है, उसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लें। अगर आप उसका फिजिकल स्टेटमेंट मतलब इसका स्टेटमेंट अगर जान रहे होंगे फिजिकल इंटरप्रिटेशन, तो आप आसानी से उसको समझ के कर सकते हैं। आपको एक एक इक्वेशन प्रूव करा गया है तो आपको उसको अपने दिमाग में रखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ओके, तो देखिए अगर देखा जाए चार ऑप्शन स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं, तो कौन सा ऑप्शन इसमें से करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा आपका, ठीक। Divergence of A is equal to zero, divergence of B is equal to zero, curl of B is equal to mu naught epsilon naught E, sorry mu naught epsilon naught del E by del T and curl of electric field is equal to minus del B upon del T. अब देखिए इसका डिफरेंट फॉर्म में क्या कहा हूँ, पहले तो डिफरेंट डिफरेंट मीडियम में कि डाइलेक्ट्रिक मीडियम में क्या होगा, फ्री स्पेस में क्या होगा, ये सब कंडक्टिंग मीडियम में क्या होगा, ये तैयार कर लीजिएगा, ठीक। दूसरा चीज़ जैसे देखिए यहाँ से उसको बदल के भी दे सकता है ना, तो आप कंफ्यूज ना हो उसके लिए इसको भी अपने दिमाग में जरूर रखे रहेगा। जैसे देखिए यहाँ से क्या दे सकता है, आपको पता है कि डी इज इक्वल टू क्या होता है, एप्सिलॉन not into ई होता है, ठीक। तो अब कहीं ये भी कर सकता है कि एप्सिलॉन not को ई के साथ लेके यहाँ क्या लिख दे, del D by del T भी लिख सकता है एग्जाम में, ठीक। तो ये सब चीज़ें मैं कहा हूँ इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। और आपको एक रिलेशन और पता है, ठीक, कि बी इज इक्वल टू क्या होता है, म्यू नॉट इंटू एच होता है। ये सब आपको कॉपी में लिखवाया गया। तो अगर देखिए लेफ्ट हैंड साइड में क्या चेंज कर सकता है, बी के जगह म्यू नॉट एच रख दे तो म्यू नॉट कांस्टेंट है, इसको हम डाइवर्जेंस के बाहर निकाल लेंगे, तो ये लेफ्ट हैंड साइड का mu naught right hand side के म्यू नॉट से कैंसिल हो जाएगा और इक्वेशन आपका क्या बन सकता है, del cross H is equal to ये क्या हो जाएगा आपका del D by del T. देखिए ये भी इक्वेशन आपका बन सकता है। तो ये जो रिलेशन है ये आप अपने दिमाग में ज़रूर रख के जाएगा कि अगर एग्जामिनर कहीं चेंज करे तो आप कंफ्यूज होकर अपने ऑप्शन को गलत ना करें। वैसे देखिए यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, B equal to mu naught H होता है, तो यहाँ जो सबसे लास्ट वाला यहाँ क्या लिख सकते हैं, minus mu naught del H by del T भी लिख सकते हैं, ठीक, ये भी यहाँ पे आ सकता है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म आपको एक जगह करके नोट्स में लिखवा दिया गया, उसको अच्छे से आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ओके, सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिए करा इसी का इंटीग्रल फॉर्म पूछा है, तो ये आप आसानी से कन्वर्ट कर ले जाएंगे। देखिए ये क्वेश्चन देख रहे हैं, सेकंड का क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। देखिए यहाँ से क्या कर लेंगे, ये देखिए यहाँ रो रहेगा, गलती से भी लिखा गया, ठीक, यहाँ क्या रहेगा आपका रो बाई एप्सिलॉन not होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, अगर इसको आप निकालेंगे तो इंटीग्रल फॉर्म तो क्या आएगा इसका, ये आपका पहला वाला ऑप्शन जो होगा क्या होगा, करेक्ट आएगा। इसको आप यहाँ से भी रिलेट करके देख सकते हैं, ठीक। तो इसको आप कॉपी में लिखे भी हैं, प्रूफ भी करवाया गया है कि कैसे ये होता है, तो ये आप अच्छे से कर ले जाएंगे। इसमें हमको लगता है कि कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक। मैं कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ रहा हूँ कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगा इसमें। अब आप तैयारी करके अपने अंदर परफेक्शन ला चुके होंगे। ओके, अब देखिए जो थर्ड नंबर क्वेश्चन है, थर्ड नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि displacement current associated with time varying electric field is क्या होता है। तो ये भी आपको पता है कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। डिस्प्लेसमेंट करंट पूछ रहा है related to time varying electric field. देखिए ये आपको पता है, पढ़ाया भी गया है, I D equal to क्या होता है, del D by del T. अब देखिए यहाँ डी के जगह क्या लिख दिया है, डी के जगह अगर हम म्यू नॉट ई ले लें, sorry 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 epsilon naught E ले लें तो क्या हो जाएगा, epsilon naught del E by del T हो जाएगा। मतलब थर्ड का ऑप्शन नंबर जो सी होगा क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। ओके, थर्ड नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन करा कि electromagnetic waves in free space is, ठीक, फ्री स्पेस में इसका क्या होगा, Electromagnetic Wave का इक्वेशन फ्री स्पेस में क्या होगा। तो देखिए ये आपको प्रूफ भी कराया गया है, सब निकलवाया गया है। इसका डी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक, ये डी नंबर ऑप्शन जो होगा इसका होगा क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। और नीचे लिख भी दिया गया है कि ये मान लीजिए ई के टर्म में दिया गया है, अगर बी के टर्म में होगा तो जहाँ जहाँ बी होगा ई है वहाँ वहाँ क्या कर देंगे, बी लिख देंगे, मतलब ई को बी से रिप्लेस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वो मैग्नेटिक फील्ड के टर्म में Electromagnetic Wave इक्वेशन हो जाएगा। ओके, अब देखिए फाइव नंबर, ये भी आपको पूरा प्रूव कराया गया है। बस आपको क्लास में इसी वजह से नोट्स में एक एक लाइन प्रूव कराया जाता था कि अगर किसी भी पॉइंट से एमसीक्यू क्वेश्चन बनाया जाए तो आप उसको आसानी से कर लीजिए। अगर जो मैं नोट्स बनवाया हूँ उसको आप ईमानदारी से पढ़ेंगे तो किसी भी एमसीक्यू में आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ठीक, आप खुद इस चीज़ को रियलाइज कर रहे होंगे जब स्क्रीन पे आपको एमसीक्यू दिखाई दे रहा होगा तो। तो देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, पाँचवें नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन क्या होगा आपका करेक्ट होगा। ये एक रिलेशन तो आप अपने दिमाग में ज़रूर सेट कर लीजिएगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो। जहाँ पे भी आपको डाउट लगता हो इसको चेंज करके अपना आंसर आप निकाल सकते हैं। और बी इक्वल टू क्या होता है, म्यू नॉट इंटू एच, ये अपने दिमाग में आप सेट किए रहिएगा। ठीक, ये फ्री स्पेस का बात मैं कर रहा हूँ जो ये रिलेशन लिखा हूँ। ठीक, फ्री स्पेस वाला रिलेशन है, अदरवाइज उसका जो रिलेशन आप देखेंगे तो वो जब उसको आप <clears throat> किसी मीडियम में देखना होगा तब उस फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पे D equal to epsilon E हो जाएगा और फिर यहाँ पे बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, म्यू एच। लेकिन फ्री स्पेस वाला ज़्यादा यूज होता है इसलिए उसका डिस्कशन कर रहे हैं। ये भी रिलेशन अपने दिमाग में रखिएगा। ठीक, जहाँ पे एप्सिलॉन को क्या कहते हैं, epsilon R into epsilon naught, और म्यू क्या होता है, mu R into mu sorry mu R into mu naught होता है। ठीक, तो यहाँ देखिए फ्री स्पेस के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू वन हो जाता है और म्यू आर का वैल्यू क्या होता है, फ्री स्पेस के लिए वन हो जाता है। तो D equal to epsilon R T हो जाता है, B equal to mu naught H हो जाता है। ठीक, तो ये रिलेशन दिमाग में सेट किए रहिएगा। फाइव नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन बता ही चुका हूँ, करेक्ट होगा। ठीक, फाइव का क्या होगा आपका, सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। अब देखिए कह रहा है six number question, intrinsic intrinsic impedance of vacuum is, vacuum का इंट्रिंसिक इम्पिडेंस क्या होगा। तो देखिए क्या होता है, Z is equal to E by H, इसी को क्या कहते हैं, इंट्रिंसिक इम्पिडेंस कहते हैं, या इसी को हम वेव इम्पिडेंस भी कहते हैं। ठीक, ये इज इक्वल टू क्या होता है, under root mu upon epsilon. इतना चीज़ क्लियर। अब देखिए हम क्या लिख सकते हैं, म्यू को क्या लिख सकते हैं, mu R into mu naught लिख सकते हैं। एप्सिलॉन को क्या लिख सकते हैं, epsilon R into epsilon naught. Free space के लिए कहा है तो relative permit permeability of the medium क्या हो जाएगा, ये आपका म्यू आर का वैल्यू वन हो जाएगा और एप्सिलॉन आर का वैल्यू वन हो जाएगा। तो क्या बचेगा फ्री स्पेस के लिए, फ्री स्पेस के लिए mu naught upon epsilon naught बस अंडर रूट में बचेगा। मतलब अगर फ्री स्पेस का बात हम करें तो जो जेड का वैल्यू होगा क्या होगा, E by H is equal to under root mu naught upon E naught. ठीक, ये फ्री स्पेस के लिए होगा। और फ्री स्पेस नहीं होगा तो क्या होगा, उसको भी इसके पहले डिस्कस किए ही थे। अब ये वैल्यू जो आपका होगा इसी को क्या कहेंगे, इंट्रिंसिक इम्पिडेंस कहेंगे। मतलब छठवें नंबर क्वेश्चन का जो ए वाला पार्ट होगा क्या होगा, करेक्ट होगा। अगर ये वैक्यूम का नाम नहीं दिया रहता तो आपका ऑप्शन में कुछ इस तरह देता म्यू बाई एप्सिलॉन, तो आप ये वाला ऑप्शन लगाते, ये नहीं रहता, Z equal to E by equal to mu by epsilon या mu R mu naught epsilon R epsilon naught. ठीक, अब देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन करा कि the value of intrinsic impedance of vacuum is, ठीक, तो ये भी आपको क्लास में कैलकुलेट कराया गया, एक एक चीज़ क्लास में आपको पढ़ाया गया है। इस चैप्टर का जो एमसीक्यू है उसको आप आसानी से कर ले जाएंगे, मुझे पूरा विश्वास है। क्या होता है, mu naught upon epsilon naught. अब देखिए इसको सॉल्व किया गया था तो क्या आया था, 376.6 ओम आया था, ठीक। तो अगर ऑप्शन में three seventy point seventy six point six रहेगा तो वही लगाइएगा, लेकिन यहाँ देखिए आंसर में वो वैल्यू नहीं दिया है, तो 376.6 को हम क्या लिख सकते हैं, 377 लिख सकते हैं। इसका मतलब क्या होगा, जो ऑप्शन नंबर ए होगा आपका क्या होगा, करेक्ट होगा, 377 ओम। या देखिए एक चीज़ ऑप्शन में और दे सकता है इसको, जैसे सब कुछ पाई में दिया है, अगर ऐसे ऑप्शन में 120 दिया, मान लीजिए यहाँ पे क्या दे दे आपका, कुछ और दे दे, या ऑप्शन में अगर ये दे दे 377 को या 376.6 को रिप्लेस करके ये भी दे सकता है 120 पाई ओम, ये वैल्यू भी होता है सॉल्व करने पे। पाई का वैल्यू जब रख के मल्टीप्लाई किया जाता है तो 376.6 ओम आता है, ठीक। ये चीज़ आप पढ़े होंगे, ओके। तो अगर मान लीजिए 377 ना देके 120 पाई ओम दिया रहता तो ये 120 पाई ओम आपको ऑप्शन करेक्ट करना था, ये आपको कॉपी में निकलवाया गया है, आप पेज पलट के उसको देख लीजिए। अब करा कि आइडेंटिफाई the incorrect statement, कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, तो आप देखिएगा जब ई एम वेव का डेफिनेशन लिखवाए थे तो चार पांच लाइन स्टार बनवा के लिखवाए हुए हैं एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसमें अगर पढ़ेंगे तो आपको ये मिल जाएगा कि जो ई बाई बी का रेशियो होता है वो क्या होता है, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होता है, तो बी वाला क्या है, सही है। अब देखिए जब ई एम वेव होता है तो ई और बी क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड और प्रोपोगेशन तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो ई और बी का जब डॉट प्रोडक्ट करेंगे, अगर ऑप्शन ए देख रहे हैं आप, तो जब इसका डॉट प्रोडक्ट किया जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पे आपको पता है कि जब दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो कॉस थीटा आता है, तो ई बी कॉस थीटा आएगा, और E B E M wave के केस में क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, तो कॉस 90 का वैल्यू क्या हो जाएगा जी, जीरो हो जाएगा, इसलिए E dot B equal to क्या होगा, जीरो। ये भी स्टेटमेंट सही है आपका। अब देखिए यहाँ पे अगर बात किया जाए तो E X upon B Y equal to C, ये भी सही है आपका, ठीक। E X upon B Y, E X upon B Y equal to C, ठीक। अब देखिए E Y is equal to minus B X upon C, ये भी सही है। अगर ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड वाई की तरफ है तो मैग्नेटिक फील्ड क्या है, ये निगेटिव कंपोनेंट दिया है, सही है, ठीक। इनकरेक्ट स्टेटमेंट, स्टेटमेंट क्या है, डी वाला इनकरेक्ट है, देखिए उल्टा दे दिया है, तो इनकरेक्ट ही पूछा है, तो इनकरेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखेंगे तो क्या होगा, डी वाला करेक्ट होगा, ठीक। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, इनकरेक्ट दिया है यहाँ पे, ठीक।
नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए कर रहा है कि intensity of electromagnetic wave is expressed in the form. तो आप तो ये पढ़े ही हैं किस फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं, one by two one by two C epsilon naught E naught square. इसको आप बी नॉट वाले टर्म वाला भी देख लीजिएगा, ठीक, बी नॉट के टर्म में भी इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं, तो वाला भी आप देख लीजिएगा। अब देखिए ये भी आपको कॉपी में लिखवाया गया कि for a non magnetic dielectric material the refractive index N is given by क्या होता है, टेन का ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा, एन इक्वल टू क्या हो जाएगा अंडर रूट एप्सिलॉन आर, ठीक, the first option is the correct option. अब देखिए इलेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा कि पॉइंटिंग वेक्टर इज, तो पॉइंटिंग वेक्टर किसी किसी बुक में पी से, किसी किसी बुक में एस से, तो जैसे आप उसको समझते हो, सिंबल आप डेफिनेशन पढ़ें तो सिंबल से कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक। तो क्या हो जाएगा, जो पॉइंटिंग वेक्टर होगा क्या होगा, इलेवन का जो ऑप्शन नंबर ए होगा क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। इलेवन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। अब देखिए मान लीजिए इसको इस तरह दिया है, ठीक, तो एक चीज़ और हम बताएं ना कि ये वाला रिलेशन अपने दिमाग में सेट किए रहिए आप, कहीं पे भी डाउट हो तो इसको लगा के तुरंत इसको आप इम्प्लीमेंट कर लीजिए, तो जो भी डाउट होगा ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए ई क्रॉस एच होता है, अगर मान लीजिए यहाँ कुछ और ऑप्शन रहता और फिर यहाँ पे ये दे दिया रहता, जैसे ई क्रॉस बी दे दिया रहता, तो ये भी आपको क्या कर, यहाँ पे आपका एक मिनट में बताता हूँ। देखिए ई क्रॉस ई तो रहेगा रहेगा, ठीक। अब जब कन्वर्ट करेंगे तो ये इस तरह भी दे सकता है, E cross B upon mu naught, तो ये रिलेशन भी पॉइंटिंग थ्योरम के लिए सही होगा। क्यों? क्योंकि देखिए अगर ऑप्शन नंबर फर्स्ट में अगर एच को आप क्या कर दें बी के टर्म में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, बी अपान म्यू नॉट होगा, ठीक, और साथ में क्या रहेगा, ई रहेगा, तो ए वाला ऑप्शन क्या होगा, तब कुछ इस फॉर्म में भी कन्वर्ट हो सकता है। मेरे बताने का मकसद यही था कि अगर ए नॉट के टर्म अगर आपका बी के टर्म में आ जाता है तो आप उसको कंफ्यूज मत होएगा, नीचे क्या करना पड़ेगा, म्यू नॉट से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक, क्योंकि एच इक्वल टू क्या होता है, बी बाई म्यू नॉट। तो अगर ये इस टर्म में भी दे सकता है तो इसलिए बता रहा हूँ बस कि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक। ये क्या दे सकता है आपका, S equal to one by mu naught ई क्रॉस बी भी दे सकता है, ठीक। तो ये सब अपना रिलेशन जो बताया हूँ ई बी का, वो अपने दिमाग में सब सेट करके रखिएगा, ठीक, ताकि जल्दबाजी में गलती ना करें, क्योंकि आपको पता है जो इस बार टाइम मिल रहा है बस एक ही घंटा मिल रहा है, तो जल्दबाजी में आप गलती कर सकते हैं अगर सही से क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे, तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा, ठीक। अब कह रहा है कि ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की in an electromagnetic wave the magnitude of electric field is sixty pi volt per metre, the value of H is, H का वैल्यू क्या होगा? तो देखिए आपको पता है, क्या पता है आपको कि E by B is equal to क्या होता है, E by B is equal to C होता है। एच का वैल्यू पूछा है तो देखिए सबसे पहले एच के टर्म इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो क्या कर लेंगे, ई बाई बी का वैल्यू क्या होगा, म्यू नॉट इंटू एच होता है, तो म्यू नॉट को यहाँ नीचे में रहने दिए और सी को नीचे लेते आए, एच को यहाँ लिख दिए। अब देखिए म्यू नॉट का वैल्यू आप पुट कर देंगे, क्या हो जाएगा, म्यू नॉट का वैल्यू आपको पता है four pi into ten to power minus seven, ठीक, उसको पुट कर देंगे। सी का वैल्यू पता है three into ten to power eight, E का वैल्यू दिया है, सबको आप रख के सॉल्व करेंगे तो डी नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट आएगा, zero point five ampere per metre. Okay, आसान आसान एमसीक्यू है, इसको आप कर ले जाएंगे। अब देखिए करा कि radius of sun is R, ठीक है, सन का रेडियस are है, करा कि power radiated by it is P, इसके द्वारा जो रेडिएटेड पावर है क्या है, पी है। तो पॉइंटिंग वेक्टर बताइए, तो पॉइंटिंग वेक्टर का अगर आप परिभाषा पढ़ेंगे क्या होता है, power radiated per unit area. तो अगर रेडियस are है तो एरिया क्या हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। और पावर का रहा है पी है, तो इतने एरिया में कितना पावर रेडिएट कर रहा है पी, तो यूनिट एरिया में कितना पावर रेडिएट करेगा, P upon four pi R square. यही तो डेफिनेशन होता है। एक मिनट एक minute, P upon four pi R square, ठीक। तब जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये जब सॉल्व करेंगे आप तो कितना आ जाएगा इसका, P upon four pi R square हो गया, ठीक। अब इसी को हम क्या कहते हैं, पॉइंटिंग वेक्टर कहते हैं। तो एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, P upon four pi R square, ठीक। तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, S equal to P upon four pi R square. Okay, अब देखिए कह रहा है कि मतलब थर्टीन का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, आप इसको समझ गए, ठीक। पावर रेडिएटेड पॉइंट एरिया वही क्या हो जाएगा आपका पॉइंटिंग वेक्टर। अब देखिए फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, ये चार ही क्वेश्चन दिया है, पूछ रहा है कि electromagnetic wave in conducting medium is. Fourteen number question पूछ रहा है कि electromagnetic wave in conducting medium is, ये क्या होगा, Electromagnetic wave कंडक्टिंग मीडियम में क्या होगा। तो इसका देखिए आपको कॉपी में लिखवाया गया है, उसको देखिएगा इक्वेशन क्या होगा इसका, ए नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा, ठीक।
इसका ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। देखिएगा कॉपी में आपको डिराइव कराया गया है, ठीक, ए नंबर ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन करा कि for a good conductor, good conductor के केस में क्या होता है, तो गुड कंडक्टर के जब रहेगा तो क्या रहेगा, rho upon sorry sigma upon omega epsilon का वैल्यू जो होगा ग्रेटर ग्रेटर देन वन होना चाहिए, एक से बड़ा होना चाहिए। और अगर पुअर कंडक्टर रहेगा तो वो एक से छोटा होना चाहिए, जो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, तो सिक्सटीन का बी सही होगा और फिफ्टीन का ए सही होगा। ओके, अब देखिए पूछ रहा है कि the the energy density in an electric electromagnetic wave in vacuum is, ये रिलेशन पूछा है। द एनर्जी डेंसिटी इन, एक मिनट लेट मी चेक, एक मिनट, देखिए थोड़ा सा इसमें कुछ मिस्टेक है। ओके, तो देखिए यहाँ पे आप इसको ये कर सकते हैं कि relation between E and H कर सकते हैं या वेव इम्पिडेंस कर सकते हैं। तो जब आप उसको निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका एनर्जी डेंसिटी क्या होता है उसको अभी आगे डिस्कस करेंगे, ठीक। और ये क्या कर सकते हैं आप, वो इंट्रिंसिक इम्पिडेंस कर सकते हैं, वेव इम्पिडेंस। तो इसका वैल्यू जो क्या होगा, E by H equal to क्या हो जाएगा, under root mu naught upon H, sorry mu naught upon epsilon naught. तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो ई के साथ क्या चल जाएगा, अंडर रूट एप्सिलॉन not, और एच के साथ अंडर रूट म्यू नॉट। तो बी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। ये क्वेश्चन क्या होगा, ई और एच में रिलेशन आप कर सकते हैं, या इम्पिडेंस का बात कर सकते हैं, या वेव इम्पिडेंस का इसमें बात कर सकते हैं, ठीक। तो ये होगा, इसको थोड़ा क्वेश्चन चेंज के लिए बुक में गलत था, वो गलत लिखा गया इसमें। ओके, अब देखिए एटीन नंबर क्वेश्चन करा कि if magnitude sorry if magnetic monopoles existed then which of the following Maxwell equation will be modified. अगर कह रहा कि मोनोपोल एग्जिस्ट कर रहा है तो कौन सा मैक्सवेल इक्वेशन इन चारों में से मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो देखिए आपको बताया गया था जब फिजिकल इंटरप्रिटेशन लिखवाया गया था तो बताया गया था कि divergence of B equal to zero का मतलब क्या है, magnetic monopole does not exist. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है। अगर आप बी एच यू वगैरह का एंट्रेंस एग्जाम दिए होंगे तो ये डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आता है।
ठीक, ये सब जितना आपको ऑब्जेक्टिव प्रोवाइड किया जा रहा है ये कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है, तो अच्छे से उसको समझते हुए पढ़ें आप। तो देखिए बताया गया था इस केस में कि magnetic monopole does not exist, कौन सा आप, आप बताता था, divergence of B equal to zero, class में याद करिए जब आपको बताया गया था। तो अगर कह दिया जाए कि मोनोपोल एग्जिस्ट करना है तो कौन सा इक्वेशन चेंज करना पड़ेगा, दूसरा वाला इक्वेशन चेंज करना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, 18 का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, इसको अगर चेंज कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा, इसको अगर मॉडिफाई कर दिया जाए तो मैग्नेटिक मोनोपोल एग्जिस्ट करने लगेगा। ठीक, आपको पता ही है क्लास सिक्स में पढ़े होंगे, अगर ये नॉर्थ पोल है ये साउथ पोल है, अगर यहाँ से मैग्नेट तोड़ दिए तो फिर क्या होगा, मैग्नेट की प्रॉपर्टी है जो ये टुकड़ा होगा ये नॉर्थ साउथ ये हो गया, और फिर क्या हो जाएगा, ये वाला आपका नॉर्थ साउथ इस तरह मैग्नेट तैयार हो जाता है। मतलब हमेशा उसमें क्या होते हैं, दोनों पोल रहते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल एक साथ। तो आपको बताए थे कि divergence of B equal to zero क्या बताता था, यही चीज़ बताता था कि मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करता, हमेशा दोनों पोल होंगे, डाइपोल होंगे, नॉर्थ और साउथ दोनों पोल होंगे। लेकिन क्वेश्चन क्या कर रहा है कि क्या मॉडिफाई कर दें कि मोनो मोनोपोल अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो कौन सा इक्वेशन इससे मॉडिफाई कर दें, तो यही बी वाला करना पड़ेगा, क्योंकि यही तो बता रहा था मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करता, तो इसको अगर मॉडिफाई कर दें तो मोनोपोल कंडीशन लगा के एग्जिस्ट करा सकते हैं। ठीक, अब देखिए नाइनटी नौ क्वेश्चन, नाइनटी नौ क्वेश्चन कह रहा है कि द नाइनटी नौ क्वेश्चन देखिए कह रहा कि the amplitude of electric and magnetic field are related to each other by the relation. किस रिलेशन से रिलेट किए जाते हैं इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के जो एम्पलीट्यूड होते हैं, तो जिससे ई और बी रिलेट किया जाएगा उसी से उनके उनके मैग्नीट्यूड को भी रिलेट किया जाएगा, एम्पलीट्यूड को भी रिलेट किया जाएगा। ठीक, तो जो उनका एम्पलीट्यूड होगा क्या होगा, आपको बताया गया है कि E by B equal to क्या होता है, सी होता है, तो इनका एम्पलीट्यूड भी क्या होगा अगर, तो E naught upon B naught is equal to C. तो कौन सा रिलेशन देखिए इसमें से आपको सही होता नजर आ रहा है, कौन सा रिलेशन, तो सी वाला रिलेशन सही होगा। 19 का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, ये सी वाला क्या होगा, 19 का करेक्ट होगा। अब देखिए 29 क्वेश्चन कह रहा कि the Poynting vector S of an electromagnetic wave is, तो क्या होता है, ये देखिए रिपीट हो गया क्वेश्चन गलती से। एस इक्वल टू क्या होगा, ई क्रॉस एस, इसको पीछे डिस्कस किए हैं। तो 20 का क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, 20 का ए नंबर ऑप्शन जो होगा आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। देखिए यहाँ पे एक नंबरिंग मिस्टेक है, चलिए अब इसको 20 प्राइम कर लेते हैं। ओके, इसको ठीक, ये कोई क्वेश्चन ट्वेंटी प्राइम मान लीजिए यार, ठीक। तो अब यहाँ देखिए करा कि the displacement current rises due to positive charge only, negative charge only, both positive and negative charge, time varying electric field. तो आपको पता है पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज की वजह से क्या होता है, कन्वेंशनल करंट होता है। डिस्प्लेसमेंट करंट किसके वजह से होता है, टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से होता है, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा आपका, अरे आप डिफिनीशन नहीं पढ़े हैं, क्या होता है del D by del T, ये वेरी कर रहा है, या इसको इस तरह भी आप कर सकते हैं epsilon naught del E by del T. तो देखिए क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो रहा है, टाइम साथ वेरी कर रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट करंट आ रहा है, ठीक। यही तो डिस्प्लेसमेंट करंट का इक्वेशन है। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका डी वाला ऑप्शन जो होगा क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। अब करा कि the energy of electromagnetic wave in vacuum that is vacuum is given by the relation. इस यही क्वेश्चन देखिए आया था जो मैं वो सेवनटीन को ये देखिए दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पे वो स्टेटमेंट ये हो सकता है, ये क्वेश्चन सेवनटीन जो स्टेटमेंट था वो उसी क्वेश्चन का है जो हम लोग डिस्कस करने चल रहे हैं, ठीक। एनर्जी डेंसिटी या फिर जो स्टेटमेंट दिया है आपका, क्या स्टेटमेंट दिया है कि energy of electromagnetic wave in vacuum is given by the relation. तो किस रिलेशन से दिया था, डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ये आपको बताया गया है, ठीक। डी ऑप्शन भी द राइट ऑप्शन, ओके। तो क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। अब ट्वेंटी टू देखिए, कह रहा कि the direction of propagation of electromagnetic wave is given by. तो देखिए इसमें ऑप्शन में लिखने में कुछ गलत हुआ है, जो लिखा है वो ध्यान नहीं दिया है, ठीक। इसको करेक्ट कर देते हैं, मैं, मैं करेक्ट कर दे रहा हूँ उसको। और देखिए ये ती-, चौथा ऑप्शन जो होगा क्या होगा यहाँ पे, ई क्रॉस बी होगा, ठीक। अब देखिए ये आपका ट्वेंटी का ये चार ऑप्शन दिखा दिए, पहला ऑप्शन करेक्ट लिखा है उन्होंने, लेकिन बाकी जो ऑप्शन है वो थोड़ा गलत कर दिया, दूसरे क्वेश्चन का लिख दिया, ठीक। तो ये ऑप्शन चार होगा, ओके, ये ऑप्शन नहीं होंगे आपके। अब देखिए इसमें से तो direction of propagation of electromagnetic wave क्या होता है, जो डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन होता है और जो इलेक्ट्रिक फील्ड और जो मैग्नेटिक फील्ड होता है, तीनों आपस में एक दूसरे के क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक। तो क्या हो जाएगा, जो आपका सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है डी ई क्रॉस बी, वो क्या होगा आपका, करेक्ट होगा, मतलब ट्वेंटी टू का आपका डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक। ई डॉट बी नहीं होगा क्योंकि ई डॉट बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि परपेंडिकुलर होते हैं और ई और बी केवल होगा ही नहीं, ठीक। किसके परपेंडिकुलर होता है, ई। आपको पता है कि ए क्रॉस बी करते हैं तो उनके परपेंडिकुलर तीसरा आता है, जो वेक्टर न्यू वेक्टर आता है उनका रिजल्टेंट क्या आता है, ए क्रॉस बी जब आप करते हैं तो उसके परपेंडिकुलर आता है। तो उसी तरह ई क्रॉस बी का जब आप लेंगे रिजल्टेंट तो उसका परपेंडिकुलर क्या आएगा, के आएगा, वही तो था डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन, ठीक। तो ट्वेंटी टू का क्या होगा, डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ये सब आसान क्वेश्चन है।
अब देखिए 23 नंबर क्वेश्चन, 23 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि a wave is propagating in medium of dielectric constant 2 and relative magnetic permeability 50, the wave impedance of such wave such a medium is. तो क्या होगा, अट्ठारह तिरासी ओम, मतलब <clears throat> 1883 ओम होगा। कैसे होगा चलिए बता भी देते हैं आप लोग को, नहीं तो कहेंगे सर सब क्वेश्चन बस हवा मुड़ाते चल जा रहे हैं। क्या होता है आपको देखिए रिलेशन बताए हैं, सॉरी यहाँ क्या होता है mu R upon epsilon R. ठीक, अब देखिए इसको कैसे लिख सकते हैं, देखिए एक मिनट थोड़ा जगह बना लूँ तब लिखता हूँ इसको। देखिए Z equal to, Z equal to क्या होगा, ई बाई एच, ये रिलेशन आपने पढ़ रखा है। अब देखिए यहाँ से क्या होगा, फिर मैं बताया था कि क्या होता है म्यू अपान एप्सिलॉन होता है। फिर देखिए इसको बताया था, आगे ही बताया था कि म्यू आर म्यू नॉट और ये अपान क्या होता है एप्सिलॉन आर एप्सिलॉन नॉट, ठीक इस तरह होता है। अब देखिए under root epsilon under root mu naught upon epsilon naught का वैल्यू क्या होता है, 376.6 होता है। ठीक, 376.6। तो अगले स्टेप में जब लिखेंगे तो जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, 376.6 और साथ में multiplied by under root mu R upon epsilon naught. तो म्यू आर का वैल्यू 50 दिया है और एप्सिलॉन not का वैल्यू क्या दिया है, सॉरी एप्सिलॉन आर का वैल्यू कितना दिया है, 2 दिया है। तो 50 डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो अंडर रूट 25 बचेगा और अंडर रूट 25 का वैल्यू क्या आ जाएगा, 5 के बराबर हो जाएगा। तो इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, 1883 ओम आएगा। ठीक, इसको आप सॉल्व कर ले जाएंगे, कोई रॉकेट साइंस नहीं लग रहा है इसमें। ओके, अब देखिए कह रहा है 24 नंबर क्वेश्चन कि a radio wave has a maximum electric field intensity ten to the power minus four volt per meter. On arrival at a receiving antenna, the maximum magnetic flux density of such wave is. Okay, very good. चलिए ठीक है, दिया है तो क्या करना है, वो अपना वाला कर रहा था, हम अपना वाला करेंगे। ठीक, यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, E by B equal to क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ये रिलेशन पता है आपको। ई का वैल्यू दिया है, टांग के लाग पुट कर देंगे, ई के वैल्यू को यहाँ से टांग लाएंगे, पुट कर देंगे। बी का वैल्यू निकालना है तो सी को टांग के नीचे पहुंचा देंगे, तो क्या हो जाएगा, E by C is equal to B. ठीक, टंगैया करके ई और सी का वैल्यू पुट कर दिए इसमें। अब देखिए क्या होगा, जब ई और सी का वैल्यू आप पुट करके सॉल्व करेंगे, ई का वैल्यू टेन के पावर माइनस फोर दिया है, सी का वैल्यू थ्री इंटू टेन के पावर क्या हो जाएगा, एट। जब उसको आप सॉल्व करिएगा देखिएगा डी नंबर ऑप्शन करेक्ट आएगा। ठीक, put the value get the result, you will get D option.
ट्वेंटी फाइव नौ क्वेश्चन देखिए, कह रहा कि when a plane electromagnetic wave enters from one medium into another what characteristics remains unchanged. ठीक, आपको देखिए कुछ इसमें गलती ज़्यादा दिख रहा होगा आज की पीडीएफ में, चूँकि ये साइंस के बच्चे से नहीं लिखवाया हूँ इस वजह से इसमें गलती ज़्यादा आ गया है। ठीक, दूसरे स्ट्रीम का बच्चा था जो लिखा है, तो इस वजह से थोड़ा आप उसको एडजस्ट कर लीजिएगा। ओके, टाइम ना होने से मैं खुद ना लिख पाता हूँ तो ये थोड़ा दिक्कत आपको झेलना पड़ रहा होगा, लेकिन होप कि आप इसको एडजस्ट कर लेंगे। अब देखिए 25 नौ क्वेश्चन करा कि when a plane electromagnetic wave enters from one medium into another what characteristics remains unchanged. जब वेव एक मीडियम से दूसरे मीडियम जाएगी तो हमेशा दिमाग में रखिएगा कि फ्रीक्वेंसी उसका क्या होगा, हमेशा अनचेंज रहेगा। 25 का क्या होगा, बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ओके, 26 नंबर क्वेश्चन देखिए, 26 का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ये आपके कॉपी में लिखवाया गया, ठीक, इसको आप याद कर लीजिएगा। 27 ये भी आपके कॉपी में लिखवाया गया, अलग अलग केस लिखवाया गया फ्रेजल इक्वेशन का, इसको भी आप अपने दिमाग में सेट कर लीजिएगा। अब देखिए जो विद्वान इसको लिखे हैं सी नंबर ऑप्शन ही आधा उड़ा दिए हैं, उड़ा दिए हैं, हो गया, ठीक, सी नंबर ऑप्शन ही करेक्ट होना चाहिए, उसी को उड़ा दिए हैं वो, ठीक। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन में आप वहाँ एडजस्ट कर लीजिएगा, जो आपका सी नंबर ऑप्शन है आपकी कॉपी में मिल जाएगा आपको, ठीक। यहाँ पे क्या होना चाहिए, for normal incidence N two, ये देखिए E O R upon E O I is equal to क्या होना चाहिए, N two minus N one upon, और फिर क्या होना चाहिए इधर N two plus N one, ठीक। ये सी नंबर ऑप्शन इनकम्प्लीट है, उसको आप कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक, और सी ही क्या होगा आपका करेक्ट होगा। ओके, ठीक, दूसरे स्ट्रीम के बच्चों से लिखवाने पे ये थोड़ा दिक्कत आ जा रहा है, ठीक, आगे से कोशिश रहेगा कि इसको इम्प्रूव किया जाए। अब देखिए 28 नंबर क्वेश्चन करा कि expression for skin depth is, skin depth का क्या एक्सप्रेशन होगा, तो इसको आपकी कॉपी में लिखवाया गया, सी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, तो इसका क्या हो जाएगा आपका सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट हो जाएगा। 28 का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ओके, 29 नंबर क्वेश्चन देखिए करा कि electromagnetic waves are, electromagnetic waves radio waves ही होती है, ठीक है, करेक्ट है, विजुअल लाइट भी आता है, एक्सरे भी आता है, मतलब इसका डी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ऑल ऑफ these. Okay, अब देखिए थर्टी नंबर क्वेश्चन करा कि electromagnetic waves are produced by, electromagnetic wave कब प्रोड्यूस होती है, सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। कब प्रोड्यूस होगा, जब या तो चार्ज एक्सिलरेट हो रहा हो या डी एक्सिलरेट हो रहा हो, मतलब टाइम वेरिंग हो, टाइम के साथ वेरी, वेरी करने में क्या आता है, घटना भी आ सकता है, बढ़ना भी आ सकता है, ठीक। तो एक्सिलरेट और deaccelerate charge only produces electromagnetic wave. Okay, अब देखिए यहाँ थर्टी वन नंबर क्वेश्चन करा कि स्पीड ऑफ, ये देखिए स्पीड, अब देखिए करा कि speed of E M wave in vacuum is, vacuum में ई एम वेव का स्पीड क्या होगा, ठीक। तो थर्टी वन का आपका क्या होगा, जो ऑप्शन नंबर बी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। ये one upon mu naught upon epsilon naught होता है, ठीक। वैक्यूम पूछा, ठीक। अब देखिए नॉर्मली अगर आप देखेंगे तो we equal to क्या होता है, अंडर रूट म्यू एप्सिलॉन होता है, ठीक। यहाँ से क्या होता है, इसको आप mu R epsilon, mu R mu naught और एप्सिलॉन आर एप्सिलॉन नॉट, ये भी फार्मूला अपने दिमाग में रखिएगा, ये मीडियम में है और ये क्या है, वैक्यूम में, ठीक। Twenty sorry thirty two number question देखिए कर रहा है थर्टी टू नंबर क्वेश्चन कि Electromagnetic Wave आर्ट, ये क्या आता है, ट्रांसवर्स होता है, ये तो आपको पता ही होगा, रट भी गया होगा, क्योंकि आप B.Sc 1st Semester का जब पेपर दिए थे तो आपके पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था वेव मोशन वाले चैप्टर से, उसमें भी आप लोग में से कुछ लोग रहे होंगे जो गलती करके आए होंगे, ठीक। लेकिन चलिए थर्टी टू का ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ये तो आप इंटर से पढ़ते आ रहे हैं। अब कर रहा है ब्रेवेस्टर्स लॉ एज, क्या होता है ब्रेवेस्टर्स लॉ, तो थर्टी थ्री का क्या होगा, ये भी आप पढ़े होंगे, ए नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा, ठीक। थर्टी थ्री का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखिए, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि when a light is incident and Brewster angle on a transparent medium, the angle between reflected and refracted ray, reflected और रिफ्लेक्टेड एक केस देखिए आप पढ़े होंगे इंटर में भी, ये क्या होता है, इसके बीच का जो एंगल होता है नाइन्टी डिग्री होता है, ठीक। तो क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए कि Fresnel amplitudes, Fresnel amplitude reflection coefficient for parallel polarization is given by, तो थर्टी फाइव का क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। इसका हर एक केस पढ़ लीजिएगा जो आपको कॉपी में लिखवाया गया, ठीक। थर्टी सिक्स देखिए कह रहा है कि number of Maxwell equation is, चार मैक्सवेल इक्वेशन होते हैं, ठीक। चार किसमें, इंटीग्रल फॉर्म में, और चार डिफरेंशियल फॉर्म उसी को कन्वर्ट करके कर लेते हैं। आज का आपका ये चार डिफरेंशियल फॉर्म होता है, कन्वर्ट करके उसी चार को इंटीग्रल फॉर्म में कर लेते हैं, ठीक। तो क्या होगा, थर्टी सिक्स का ए बी नंबर ऑप्शन जो होगा क्या होगा, करेक्ट होगा। थर्टी सेवन देखिए कह रहा है displacement current arises due to, देखिए क्वेश्चन रिपीट हो गया गलती से, कैसे एराइज होता है, टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से डिस्प्लेसमेंट करंट एराइज होता है, वहाँ एक्सप्लेन भी किया था मैं आपको। अब देखिए थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कह रहा कि electromagnetic waves in free space travel with speed of light, ठीक। तो इसका क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन जो होगा क्या होगा, करेक्ट होगा।
थर्टी नाइन नौ क्वेश्चन देखिए, कह रहा है थर्टी नाइन नौ क्वेश्चन कि divergence of D is equal to rho is based on क्या होता है, गास लॉ होता है, या पढ़े डिफरेंशियल फॉर्म गास लॉ का, थर्टी नाइन का डी होगा। अब देखिए ये फोर्टी नौ क्वेश्चन करा कि an electromagnetic wave travels along Z axis, which of the following pairs of space and time varying field would generate such a wave. ठीक, जेड एक्सिस के अलांग क्या हो रहा है, उसका प्रोपोगेशन हो रहा है, मतलब के वेक्टर क्या है, जेड एक्सिस के अलांग है, तो बाकी दोनों वेक्टर क्या होना चाहिए, उसके परपेंडिकुलर होना चाहिए, मतलब एक एक्स के अलांग होना चाहिए, एक वाई के अलांग होना चाहिए। ठीक, तो इसका आपका जेड के अलांग जब जा रहा है तो देखिए इसका ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, करेक्ट होगा, ई एक्स बी वाई। ठीक, ये भी हो सकता है या इसका बी भी हो सकता है, बी वाला ऑप्शन देखिए एक्स वाई के अलांग है तो ए और बी दोनों इसका हो सकता है, ए ही लगाएगा आप। ओके, और बाकी दोनों में देखिए जेड कंपोनेंट दिया तो ये तो रहेगा नहीं, तो ये दोनों गलत है option. Okay, thank you. Lecture को आप अच्छे से देखें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर है। हाँ, ये ज़रूर चीज़ आप देखे होंगे, थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा, क्वेश्चन कुछ क्या हो गए हैं थोड़े से अरेंज वे में नहीं मिलेंगे इस पीडीएफ में आपको, लेकिन थोड़ा सा आप एडजस्ट करिएगा। ओके, आगे से इसका ध्यान दिया जाएगा कि क्वेश्चन को सही से आपके सामने लाया जाए। ठीक, thank you.